नमस्कार, जय हिंद। आज हम करने जा रहे हैं present tense के अंतर्गत present indefinite या प्रेजेंट सिंपल या simple present tense को। तो इस टेंस के अंतर्गत subject की स्टेट, पोजीशन अर्थात स्थिति या अवस्था एवं वर्ब अर्थात क्रिया के एक्शन को व्यक्त किया जाता है। तो वर्तमान में कोई करता है तो उसकी स्थिति क्या है उसको हम इसमें समझेंगे। जैसे Ram is a good boy, तो राम एक अच्छा लड़का है। तो यहाँ पर इज का प्रयोग ऑक्सिलरी या हेल्पिंग वर्ब के रूप में नहीं किया गया है, बल्कि लिंकिंग वर्ब के रूप में किया गया है। तो यहाँ ये present indefinite tense के अंतर्गत ही माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर स्थिति को प्रकट किया गया है, यानी subject की। Subject अर्थात राम, तो Ram is a good boy, Ram अच्छा लड़का है, तो राम की यहाँ पोजीशन बताई गई है। और दूसरा उदाहरण लें जैसे कि ही इज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर है, अर्थात यहाँ ही subject है और उसकी स्थिति या पोजीशन क्या है, डॉक्टर है। और तीसरा उदाहरण लें यदि, तो दे आर चिल्ड्रन, यानी वे बच्चे हैं, तो यहाँ पर subject दे है, तो दे की पोजीशन को बताया गया है, अर्थात दे आर वे हैं, तो वे क्या हैं, यानी बच्चे हैं। तो जब इज आर एम का प्रयोग इस प्रकार से किया जाए कि उसके बाद में कोई मेन वर्ब ना हो, अर्थात नाउन आए या एडजेक्टिव आए, तो हम इनको लिंकिंग वर्ब के रूप में प्रयोग करना कहते हैं। अब हम वर्ब के एक्शन को समझेंगे कि वर्ब का एक्शन कैसे हो रहा है, तब हम indefinite को कैसे व्यक्त करेंगे। जैसे ही गोज टू स्कूल, अर्थात वह विद्यालय जाता है, तो यहाँ पर गोज ये हमारी वर्ब फॉर्म है, अर्थात सिंगुलर वर्ब है, और इसका प्रयोग subject से बंधा हुआ है। तो यहाँ ही अर्थात ये हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन है, तो इसके साथ में हमारी सिंगुलर वर्ब ही प्रयुक्त होगी, इसलिए हम गो के साथ में ई एस लगा देंगे, अर्थात उसको हम सिंगुलर बना देंगे, क्योंकि ही हमारा सिंगुलर subject है। तो यहाँ पर छात्रों को S E S I E S के ही सी इट के साथ लगाते हैं, ये नहीं रटना, बल्कि ये देखना है कि जब भी subject सिंगुलर हो तो उनके साथ में हम जो भी वर्ब प्रयुक्त होगी उसको हम सिंगुलर बना करके ही लिखते हैं। तो जैसे राइट है तो ये हमारी प्लूरल है और इसको सिंगुलर बनाएंगे तो ये हो जाएगी राइट्स। जैसे सी राइट्स आ लेटर, वह पत्र लिखती है। आई राइट आ लेटर, मैं पत्र लिखता हूँ। तो यहाँ पर आई का प्रयोग प्लूरल की भांति किया गया है तो हमारी वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। तो इस प्रकार से हम present indefinite tense में प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर एक बात को विशेष ध्यान देना है कि जैसे अच्छा होता है तो ये प्रश्न उठता है तो बुरा भी होगा तभी अच्छा होगा, रात होगी तो दिन होगा। तो इसी प्रकार से present indefinite कहा गया है, तो indefinite अर्थात अनिश्चित। तो प्रश्न उठता है तो निश्चित भी तो होना चाहिए। तो अब तक हमने सिर्फ ये जाना है कि present indefinite होता है, लेकिन ये किसी ने ना बताया है और ना हमको ना आप जानते होंगे कि present indefinite है तो present Definite भी होना चाहिए। तो डेफिनेट यानी कि निश्चित। तो जब भी वर्तमान में प्रेजेंट सिंपल के अंतर्गत यदि कार्य कोई निश्चित हो तो हम उसको present Definite भी तो कहेंगे। जैसे वह जाता तो है या वह अवश्य जाता है, तो यहाँ पर जो भी एक्शन है वो हमारा कंफर्म है या निश्चित है, तो ये हमारा डेफिनेट कहा जाएगा, ना कि indefinite. लेकिन मोटे तौर पर हम इसे indefinite के रूप में ही रखते हैं। तो इसका जब ट्रांसलेशन करेंगे तो अफर्मेटिव के साथ में भी subject के अनुसार डू और does का प्रयोग करते हैं। जैसे वह जाता तो है, तो ही does गो, तो यहाँ गोज नहीं करेंगे अब, ही does गो यानी वह जाता तो है। जैसे वे जाते तो हैं, तो दे डू गो यानी वे अवश्य जाते हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा डेफिनेट हो जाएगा। इसी प्रकार से जैसे डोनाल्ड ट्रंप इंडिया आए, तो जबकि आए इसको हम पास्ट फॉर्म में समझेंगे, लेकिन इस प्रकार से नहीं होगा, वो निश्चित समय है। तो जब भी न्यूज की हेडलाइंस होती है या कोई कमेंट्री वगैरह होती है रेडियो पे या टीवी पर, तो उसको हम present indefinite में ही व्यक्त करते हैं। तो Donald Trump comes to India, तो ये निश्चित है क्योंकि एक आधिकारिक व्यक्ति है जो इंडिया में आए।
तो इसको हम डेफिनेट रूप में मानेंगे, लेकिन सामान्यतः हम प्रेजेंट सिंपल कह देते हैं। तो सिंपल हम उसको बोलते हैं जिसमें कि इज आर एम का लिंकिंग वर्ब के रूप में प्रयोग होता है, जो कि subject की स्थिति या पोजीशन को व्यक्त करता है, तो उससे हम simple present के रूप में जानते हैं। लेकिन सामान्यतः हम simple present और present indefinite को एक मान करके चलते हैं। तो यहाँ पर हम present indefinite tense को स्टेट और एक्शन के आधार पर चार भागों में विभक्त करके आपको समझाएंगे। तो जैसे पहला है यहाँ पर प्रेजेंट एक्शन को जो व्यक्त करने वाला होता है या स्टेट को, और दूसरा हमारा होगा जिसमें कि हमने कोई जैसे न्यूज हेडलाइंस होती हैं या कमेंट्रीज, यानी टीवी पर और रेडियो पर जो कमेंट्रीज होती हैं उनको व्यक्त करते हैं, ये हम दूसरे भाग में रखेंगे। और तीसरे भाग में जैसे हमारे कोई रेगुलर रूटीन कोई वर्क है या डेली रूटीन का या ईच डे का वर्क है उसको हम रखते हैं। और चौथी कैटेगरी में हमने रखा है जो कि यूनिवर्सल ट्रुथ होता है। तो जैसे पहला हमारा प्रेजेंट एक्शन और स्टेट को बताने वाला है, तो इसमें समानता पहचान तो हमारी ता है, ती है, ती है, ते है या ता हूँ, इस प्रकार से होती है। तो जैसे हम कहते हैं आई नो यू, यानी कि मैं आपको जानता हूँ, या ही राइट्स आ लेटर, वह पत्र लिखता है। और दूसरे प्रकार में देखेंगे न्यूज हेडलाइंस या कमेंट्री ऑन टीवी और रेडियो। तो इसके हम उदाहरण लेंगे यहाँ पर, जैसे PM comes back to India, यानी प्राइम मिनिस्टर भारत आए। तो यहाँ ये पास्ट में नहीं कहेंगे इसको, आए से मतलब हमारा पास्ट indefinite नहीं होगा। तो ये जब भी हम हेडलाइंस कोई लिखते हैं तो उसको हम present indefinite में ही दर्शाते हैं। और दूसरा उदाहरण लेंगे जैसे India wins the match by two wickets, अर्थात भारत ने दो विकेट से मैच जीता। अब जैसे कोई दूसरी हेडिंग आती है समाचार पत्र में फिल्मी दुनिया से संबंधित, जैसे Nana Patekar brings a new movie in October, अर्थात नाना पाटेकर अक्टूबर में नई मूवी ला रहे हैं या लाने वाले हैं। तो इसको भी हम indefinite में ही लेके चलते हैं। जैसे हमने कमेंट्री होती है तो उसमें बोला जाता है कि Kapil passes the ball to Sachin, अर्थात कपिल ने सचिन को बॉल पास की। अब हम तीसरे भाग में चलेंगे, अर्थात रेगुलर या डेली रूटीन वर्क के लिए, अर्थात ईच डे वर्क के लिए। तो इसके अंतर्गत हमारी हैबिट्स भी होती हैं, जो कि वर्तमान में हैबिट्स होती हैं वो भी हम इसी भाग में लेकर के चलेंगे। उदाहरण के रूप में I awake early in the morning, यानी मैं सुबह जागता हूँ, या इसी को हम इस प्रकार से भी कह सकते हैं I wake up at seven o'clock now a day, अर्थात मैं आजकल सात बजे जाग रहा हूँ या उठ रहा हूँ।
अगला example, I don't take tea every day, अर्थात मैं रोज चाय नहीं पी रहा हूँ। अगला उदाहरण, I do my job in Gwalior nowadays, मैं आजकल ग्वालियर में काम कर रहा हूँ या नौकरी कर रहा हूँ। अगला उदाहरण, the earth revolves the sun या the earth moves around the sun, अर्थात पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। तो इसे हम यूनिवर्सल ट्रुथ में भी कहेंगे और इसको डेली रूटीन के अंतर्गत भी रखेंगे। People celebrate Holi each year, यानी लोग हर साल होली मनाएंगे या लोग हर साल होली मनाते हैं। तो ये हमारा एक क्रमिक कार्य हो गया, यानी कि ये रूटीन वर्क हो गया। चिल्ड्रन गो टू स्कूल, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, या इसको हम कहेंगे बच्चे स्कूल जाते हैं। तो ये भी डेली रूटीन का सेंटेंस होगा। अगला चौथा पार्ट हमने रखा है यूनिवर्सल ट्रुथ के रूप में। तो इसका उदाहरण हम लेंगे जैसे the sun rises in the east, अर्थात सूर्य पूर्व में उगता है। या दूसरा उदाहरण कहें हम, the moon shines in the night, यानी चंद्रमा रात में चमकता है, ये चमका करता है। तो ये यूनिवर्सल ट्रुथ है कि जब भी रात होगी और चंद्रमा निकलेगा तो वो रात्रि में चमकता है। तो इस प्रकार से present indefinite tense को हम चार रूपों में प्रयुक्त करते हैं। अब इसे हम सेंटेंस या स्ट्रक्चर्स के रूप में समझेंगे। तो पहले तो हम इसकी पहचान आपको एक बार पुनः लिखाएंगे, जैसे कि इसकी पहचान होती है तो प्रायः वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है, ता हूँ, ती हूँ इत्यादि होता है। तो ये हमारी हिंदी में पहचान होती है। तो ये तो हमारी पारंपरिक रूप से पहचान हुई, लेकिन अभी जो हमने आपको एग्जाम्पल दिए हैं तो हमारे उसमें पास्ट indefinite की भांति भी वाक्य के अंत में शब्द प्रयुक्त हुए हैं। लेकिन हमको ध्यान रखना है कि प्रेजेंट में कमेंट्री में या हेडलाइंस में या डेली रूटीन के भाव में या यूनिवर्सल ट्रुथ के भाव में। यदि जो सेंटेंस प्रयुक्त हुए हैं तो भले ही उनके वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है या ताहू ना हो, फिर भी वो present indefinite या सिंपल प्रेजेंट में ही हम रखते हैं। अब इनकी मोटे तौर में हम हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब्स को लेंगे। तो इसे यदि स्टूडेंट पहले ही दिमाग में रख लेंगे तो आगे सेंटेंस बनाने में आसानी होगी। तो जैसे आई, वी, दे, यू और प्लूरल नाउन, तो इन सब के साथ में यदि हमारा अफर्मेटिव में सेंटेंस है तो हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयुक्त करते हैं, और अफर्मेटिव के अलावा यदि निगेटिव में है या इंटेरोगेटिव में है तो हम डू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयुक्त करते हैं। इसको अच्छी तरह से ध्यान रखना है। और यदि subject हमें he, she, it, name, singular noun इस रूप में मिले तो हम अफर्मेटिव में फर्स्ट फॉर्म के साथ में S, E S, I E S को लगा देंगे। कहने का आशय, यदि subject हमारा सिंगुलर है तो वर्ब को भी हम सिंगुलर बनाएंगे S, E S, I S लगा करके। और नेगेटिव और interrogativesentence मिलेंगे तो उसके लिए हम यहाँ डज का प्रयोग करेंगे और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही रहने देंगे। तो इस बात को खासकर ध्यान रखना है। तो अब हम इनके आधार पर ही सेंटेंस को बनाएंगे। तो यहाँ पर हम चार प्रकार के सेंटेंस को लेकर के चलेंगे, अर्थात affirmative sentence, negative sentence और interrogative sentence और negative interrogative sentence. अब interrogative sentence में हम यस नो आंसर टाइप और डब्ल्यू एच वर्ड टाइप इनको लेंगे। इसी प्रकार से negative इंटेरोगेटिव में भी हम यस नो और W H word type question को हम लेकर के चलेंगे। तो पहला हमारा होगा affirmative sentence. तो इसकी वाक्य संरचना इस प्रकार से आपको मिलेगी, अर्थात इसमें पहले subject का प्रयोग होगा, subject के बाद में हेल्पिंग वर्ब रखेंगे, यानी कि अफर्मेटिव है यदि तो इसमें हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं होगा, अर्थात वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस, ई एस या आई एस, या कहें हम कि सिंगुलर वर्ब और प्लूरल वर्ब को subject के अनुसार लेकर के चलेंगे। तो जैसे सिंगुलर यदि subject है तो उसके साथ में हमारी verb S E S I S से युक्त होगी और फिर हम ऑब्जेक्ट को लिखेंगे और इसके बाद में कंप्लीमेंट को लेकर के चलेंगे। जैसे He dances to his wife's tune, अर्थात वह अपनी पत्नी के इशारे पर नाचता है। या इसमें दे का प्रयोग करेंगे, they dance to their wife's tune, यानी वे अपनी पत्नी के इशारे पर नाचते हैं। तो affirmative sentence हम इस प्रकार से बनाएंगे। और भी उदाहरण लेंगे, जैसे कि वे खेल के मैदान में फुटबॉल खेलते हैं, they play football in the playground. अब यदि subject दे के स्थान पर हम ही लेकर के चलेंगे तो he plays football in the playground, वह खेल के मैदान में फुटबॉल खेलता है। लेकिन यहाँ एक बात और ध्यान रखना है कि affirmative sentence में यदि क्रिया पर जोर डाल करके कहा जाए तो ऐसे वाक्यों को हम इम्फेटिक सेंटेंस भी कहते हैं, जो कि हम पिछली वीडियोज में भी बता चुके हैं। अभी हमने उदाहरण के रूप में भी बताया है, यानी कि डेफिनेट और indefinite के रूप में जब हमने आपको समझाया है कि वह जाता तो है, तो ही does गो, तो यहाँ पर भी हम does का प्रयोग कर देते हैं। मैं जाता तो हूँ, तो आई do go, तो जाता तो अर्थात मैं अवश्य जाता हूँ। तो अफर्मेटिव में भी डू और does का प्रयोग होता है। अब देखेंगे हम negative sentence को। तो इसकी सिंटैक्स आपके सामने है, तो इसे भी हम subject से ही शुरू करते हैं। तो subject होगा यानी सिंगुलर या प्लूरल, तो सिंगुलर subject हो गया तो उसके साथ में हम does का प्रयोग करेंगे हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और यदि प्लूरल subject होगा तो उसके साथ में हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यानी कि डू का प्रयोग करेंगे, और इसके बाद में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही रहेगा। तो do does में से कोई एक लगेगा subject पर्सन के अनुसार, और मेन वर्ब का हम फर्स्ट फॉर्म ही प्रयुक्त करते हैं, चाहे डू हो चाहे does हो, लेकिन मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही प्रयुक्त होगा। और इसके बाद में जो भी ऑब्जेक्ट होगा हम उसको लिखेंगे, और फिर कंप्लीमेंट या अदर वर्ड्स को हम लेकर के सिंटैक्स बना देंगे। जैसे वह विद्यालय नहीं जाती है, तो she does not go to school, या वे विद्यालय नहीं जाते हैं, तो they do not go to school. तो सिंटैक्स के अनुसार हम subject को, वर्ब को, ऑब्जेक्ट को, कंप्लीमेंट को रखते जाएंगे तो आसानी से हमारा ये negative sentence बन जाता है। अब तीसरे नंबर पर लेंगे हम interrogative sentence, अर्थात प्रश्न सूचक वाक्य। तो यहाँ पर पहले प्रकार के प्रश्न सूचक वाक्य की सिंटैक्स आपके सामने है।
इसमें हम हेल्पिंग वर्ब को पहले रखते हैं। तो ऐसे वाक्य हमारे यस नो आंसर टाइप के कहे जाते हैं। ये भी हम आपको पिछली वीडियोज में काफ़ी अच्छी तरह से व्यापक सिंटैक्स बना करके समझा चुके हैं। जिन बच्चों ने यदि नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यस नो आंसर टाइप यानी ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनको हम यस या नो के रूप में आंसर दे सकें। जैसे क्या वह विद्यालय जाती है, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के अनुसार लेंगे, यानी सी के साथ में यहाँ डज लगेगा, तो डज को हम सबसे पहले लिखेंगे वाक्य के आरंभ में। तो does she go to school. और ध्यान रहे जो भी interrogative sentence हो उसमें क्वेश्चन मार्क अंत में लगाना ना भूलें। अब अन्य सब्जेक्ट को लेकर हम दूसरा उदाहरण आपके सामने रखते हैं, जैसे क्या वे विद्यालय जाते हैं, तो दे यानी कि प्लूरल सब्जेक्ट, तो प्लूरल वर्ब, तो दे के साथ में क्या लगता है हमारा डू, तो do they go to school और क्वेश्चन मार्क, तो क्या वे विद्यालय जाते हैं। तो ये हमारा यस नो आंसर टाइप का क्वेश्चन हो गया। और दूसरा टाइप का होता है उसे हम W H word type question के रूप में जानते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में डब्ल्यू एच वर्ड जैसे कि what, why, where, when, who इत्यादि, ये वाक्य के अंदर होते हैं। जो भी हिंदी सेंटेंस होते हैं उनके अंदर ऐसे शब्द मिलते हैं जैसे क्या, क्यों, कब, कहाँ। तो उनका हम अंग्रेजी अनुवाद वाक्य के पहले लिखते हैं जब अंग्रेजी सेंटेंस को हम बनाते हैं। तो जैसे वह विद्यालय कब जाता है, तो यहाँ वाक्य के अंदर हमें डब्ल्यू एच वर्ड या प्रश्न सूचक शब्द कब मिला, तो कब की अंग्रेजी हम पहले बनाएंगे। तो इसकी सिंटैक्स जो आपके सामने प्रस्तुत है, तो यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड पहले दिया है, इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब अर्थात डू और डज होगी, और do does के बाद में जो मेन वर्ब होगी सेंटेंस की उसका फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, इसके बाद में ऑब्जेक्ट होगा और इसके बाद में कंप्लीमेंट होगा और प्रश्नवाचक चिन्ह होगा। तो यहाँ पर वे विद्यालय कब जाते हैं इसका हम ट्रांसलेशन करेंगे। तो यहाँ पर व्हेन, अब व्हेन के बाद में दे, दे हमको मिलता है, तो दे के पहले हमें उसके अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगाना है। तो दे के साथ में हम डू लगाते हैं, तो when do they go to school और क्वेश्चन मार्क, तो ये हमारा सेंटेंस बन जाएगा। तो इस बात को ध्यान रखना है कि जो हमारा इंटेरोगेटिव में सिंटैक्स होता है यस नो आंसर टाइप का, तो केवल हमें डब्ल्यू एच वर्ड वाक्य के आरंभ में लिखना होता है और सेम वैसा ही सिंटैक्स हमारा बन जाता है, तो उसके अनुसार ही हम सेंटेंस का निर्माण करते हैं। अब जैसे वह अंग्रेजी क्यों सीखता है, तो इसको हम ट्रांसलेट करेंगे तो क्यों जो कि वाक्य के अंदर है, तो इसका अंग्रेजी में हम लिखेंगे वाई, अर्थात क्यों। तो वाई अब वह सब्जेक्ट हमारा है, तो वह के साथ में डज लगाएंगे, तो why does he learn English और क्वेश्चन मार्क, तो वह अंग्रेजी क्यों सीखता है। तो इस प्रकार से हमारा इंटेरोगेटिव में यस नो और डब्ल्यू एच वर्ड टाइप के सेंटेंस बनाए जाते हैं। अब हम देखेंगे negative interrogative sentence. तो ऐसे वाक्य जो कि प्रश्नवाचक भी हों और नकारात्मक भी हों, नेगेटिव भी हों और इंटेरोगेटिव भी हों, तो इनको ही हम negative interrogative sentence के नाम से जानते हैं। तो ऐसे सेंटेंस भी हमको दो प्रकार से मिलते हैं, एक यानी कि यस नो आंसर टाइप कहेंगे और दूसरे डब्ल्यू एच वर्ड टाइप कहेंगे। केवल अंतर ये होगा जो कि इंटेरोगेटिव में यस नो और डब्ल्यू एच वर्ड टाइप के हमने किए हैं तो उनमें नहीं नहीं था, अर्थात नॉट या नेगेटिव सेंस नहीं था, लेकिन इनके साथ में नेगेटिव सेंस भी मिलेगा। तो इसमें ध्यान रखना है कि नॉट हमें सब्जेक्ट के बाद लगाना होता है और सेम सिंटैक्स हमारी वही होती है interrogative sentence वाली। तो इनकी सिंटैक्स भी आपके सामने दी हुई है। तो यहाँ पर पहला यस नो आंसर टाइप का सिंटैक्स है। तो इसके अंतर्गत आप देखेंगे कि हमारी हेल्पिंग वर्ब डू और डज दी हुई है पहले, और इसके बाद में सब्जेक्ट दिया हुआ है और सब्जेक्ट के बाद में नॉट दिया हुआ है। इसे कंफर्म करके रखें, ध्यान रखें विशेषकर। और नॉट के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में ऑब्जेक्ट और फिर कंप्लीमेंट हम रखते हैं। तो इसका एग्जाम्पल लेंगे, जैसे क्या तुम विद्यालय नहीं जाते हो, तो यू, यू के साथ में तुरंत हेल्पिंग वर्ब हमारे दिमाग में आ जाए कि हम डू लगाएंगे। तो यहाँ पर ट्रांसलेशन होगा हमारा do you not go to school और क्वेश्चन मार्क, क्या तुम विद्यालय नहीं जाते हो। और अब देखेंगे हम डब्ल्यू एच वर्ड टाइप।
तो डब्ल्यू एच वर्ड टाइप में सिर्फ हमें डब्ल्यू एच वर्ड को वाक्य के पहले लिखना है और same yes no answer type वाली सिंटैक्स को रख देना है। अर्थात डब्ल्यू एच वर्ड पहले आएगा, इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब यानी कि डू या डज आएगी और इसके बाद में subject आएगा और subject के बाद में नॉट आएगा और नॉट के बाद में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा और फिर ऑब्जेक्ट और कंप्लीमेंट और क्वेश्चन मार्क। तो इसके अंतर्गत उदाहरण हम लेते हैं जैसे, तो why does he not go to school question mark. तो why does he not go to school, वह विद्यालय क्यों नहीं जाता है। तो ये हमारा negative भी हो जाएगा और इंटेरोगेटिव भी हो जाएगा कि वह विद्यालय क्यों यानी कि प्रश्नवाचक और नहीं जाता है यानी कि negative. तो इस प्रकार से present indefinite के अंतर्गत ये चार प्रकार के हम सेंटेंस को बनाते हैं। अब यहाँ हमें ध्यान रखना होगा कि बहुत से सेंटेंस हमें ऐसे मिलते हैं जिनमें कि नहीं के रूप में या negative sentence के रूप में हम नॉट का प्रयोग नहीं करते, जैसे कभी भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो ऐसे यदि सेंटेंस आ जाते हैं तो उनको हम अफर्मेटिव की भांति ही बनाते हैं। जैसे वह कभी भी झूठ नहीं बोलता, तो ही नेवर टेल्स आ लाई। तो यहाँ हम डू और does not का प्रयोग नहीं करते हैं। तो जब हमें नहीं शब्द मिले यानी नॉट जहाँ लिखना हो तो ऐसे स्थान पर हम do does का प्रयोग कर देते हैं। मुहावरे के रूप में भी हमको देखने को मिलता है, जैसे जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, या जो भौंकते हैं वो काटते नहीं। तो जैसे बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट, तो यहाँ सेल्डम का प्रयोग negative सेंस में किया गया है। तो यहाँ हमें नॉट की ज़रूरत नहीं है और ना इसके साथ में हम डू या डज या इज आर एम नॉट का प्रयोग करते हैं। तो उम्मीद है कि आप present indefinite tense को आसानी से समझ गए होंगे और कोई भी सेंटेंस प्रेजेंट सिंपल या present indefinite से संबंधित आएगा तो आप आसानी से बना लेंगे। तो यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आपको क्रमबद्ध रूप से आने वाले हमारे वीडियोस टेंस से संबंधित मिलते रहें। देखने के लिए धन्यवाद।